तो गाइस सर आज लॉस सेंटोस का मौसम हो रखा है बहुत ही ज्यादा खतरनाक और आज हम सुबह सुबह बना रहे हैं बर्गर। घर पे बैठकर बर्गर बनाने में अलग ही मजा आता है। तो ये अभी हम ग्रिल हमारी चालू हो चुकी है और हमारे बर्गर भी पकना शुरू हो चुके हैं। और मैं चॉप के लिए भी बर्गर बना रहा हूँ, पर पता नहीं चॉप कहाँ गया हुआ है। चॉप जल्दी से आ जाए तो साथ में हम बर्गर खा पाएंगे। आपका सबसे फेवरेट फास्ट फूड कौन सा है? मेरा तो बर्गर है, आपका कौन सा है? फटाफट से comment करके बता दो। अरे ये चॉप का बच्चा कब आएगा? आओ फ्रैंकलिन मैं आ गया, फ्रैंकलिन मैं आ गया, जल्दी मेरे पास आओ। अरे चॉप क्या हो गया? अरे फ्रैंकलिन जल्दी मेरे साथ आओ। अरे पर हुआ क्या ये तो बता। अरे फ्रैंकलिन मुझे तुम्हें कुछ बताना है, जल्दी बाहर चलो। अबे क्या हो गया, पूरा दिन परेशान करता रहता है। हमारे बर्गर बन रहे हैं। आओ फ्रैंकलिन बर्गर को छोड़ो, इनसे बात करो। ए, ये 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 क्या चीज है? आओ ये है बेबी एलिफेंट, ये तुमसे मदद मांगने आया है। मुझसे मदद? अरे क्या हो गया?
हमारी मदद करो फ्रैंकलिन, हमारी मदद करो।
अरे क्या मदद करो, क्या हो गया?
फ्रैंकलिन हम चॉप से मदद मांगने आए थे, पर चॉप ने बोला कि तुम हमारी मदद जरूर करोगे।
अरे पर हुआ क्या वो तो बताओ।
फ्रैंकलिन हम क्या बताएं, हम जिस जंगल के एरिया में रहते थे वहां पर खतरनाक खतरनाक ऑक्टोपस का अटैक हो चुका है।
क्या ऑक्टोपस का? तुम क्या पानी में रहते हो?
नहीं, वो ऑक्टोपस बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, वो जमीन पर भी आ जाता है। हमारे वहां पर बहुत सारे ऑक्टोपस आ गए और उन्होंने और उन्होंने सारे के सारे हाथियों पर अटैक कर दिया। हमारा पूरा का पूरा जंगल बहुत ही ज्यादा खतरे में है। वो ऑक्टोपस सबका सब खत्म कर देंगे।
अरे तो तुम क्या चाहते हो मैं ऑक्टोपस से लड़ूं? मैं ऑक्टोपस से कैसे लड़ सकता हूँ?
फ्रैंकलिन तुम्हें हमारी मदद करनी पड़ेगी।
आओ फ्रैंकलिन इनकी मदद कर दो, ये लोग बहुत ही परेशान हैं। अरे पर मैं ऑक्टोपस से कैसे लड़ूंगा?
अरे फ्रैंकलिन उन ऑक्टोपस के बॉस ने बोला था कि वो पूरे के पूरे लॉस सेंटोस पर हमला करने वाले और पूरे लॉस सेंटोस को खत्म कर देंगे। फ्रैंकलिन तुम्हें हमारी मदद करनी पड़ेगी फ्रैंकलिन।
अरे यार क्या करूं, मेरा अंदर बर्गर भी तो बन रहा है। आओ बर्गर को मैं देख लूंगा, तुम जाओ इनकी मदद करो। अबे चॉप तू भी तो हमारे साथ चल। आओ मैं बर्गर को देखता हूँ, तुम जाके उनकी मदद करो। अरे ये चॉप का बच्चा अकेला अकेला बर्गर खा लेगा। चलो ठीक है मैं तुम्हारी मदद करूंगा, बताओ कहाँ चलना है?
अरे फ्रैंकलिन हमें जंगल में जाना पड़ेगा, वहां पे हम तुमको दिखाएंगे क्या चल रहा है हमारे घर पर।
अच्छा ठीक है, तो गाइस अभी हम इन दो बेबी हाथियों की मदद करने वाले हैं। इनके घर यानी जंगल पर अटैक हो चुका है खतरनाक खतरनाक ऑक्टोपस का। मुझे समझ नहीं आ रहा ऑक्टोपस कैसे अटैक कर सकता है, वो तो पानी में रहते हैं। तो मैं जल्दी से इनकी मदद करता हूं ताकि फिर हम अपने बर्गर भी खा सके। चलो फटाफट से चलते हैं हाथियों के जंगल में। तो गाइस अभी हम पहुंचने वाले हैं जहां पर ये सारे के सारे एलिफेंट्स रहते हैं। और गाइस मुझे सामने कुछ ना कुछ तो दिख रहा है, हमें उनके ज्यादा पास नहीं जाना चाहिए वरना वो हो सकता है हमें भी मार दे।
अरे फ्रैंकलिन हमारी मदद करो फ्रैंकलिन।
अरे तुम्हारी मदद ही तो करना है, देखते हैं क्या चल रहा है उधर।
हा हा हा। इन सारे के सारे हाथियों को हम खत्म करके रहेंगे। ये हमेशा लॉस सेंटोस को बचा लेते थे किसी भी अटैक से, पर इस बार ये नहीं बचा पाएंगे। और तू हाथियों के सरदार, तू भी मरने वाला है। तुम ये अच्छा नहीं कर रहे, तुमने सारे के सारे हाथियों की फैमिली को मार दिया। तुम ये बहुत ही बुरा कर रहे हो, इसका अंजाम बिल्कुल अच्छा नहीं होगा। अबे मेरी बात सुन, तेरे सारे के सारे हाथी खत्म हो चुके हैं। मेरी पूरी सेना इस लॉस सेंटोस पर अटैक करेगी और पूरे लॉस सेंटोस वासियों को हम ऑक्टोपस में कन्वर्ट कर देंगे। सब पर मैं राज करूंगा। हा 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 हा। मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। तुम कुछ नहीं कर सकते, अब तुम्हारी मरने की बारी आ चुकी है।
अरे वो तो मेरे पापा है, वो मेरे पापा को मार देंगे। पापा!
अरे रुक जा, कहाँ जा रहा है, कहाँ जा रहा है?
मैं अपने पापा को बचा के रहूंगा। तुम मेरे पापा को नहीं मार सकते, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा।
अरे बेटा तू इधर क्यों आ गया? अरे वाह, हम तो सिर्फ एक हाथी, हम तो सिर्फ एक हाथी को मारना चाहते थे, लगता है इसका बच्चा भी मरेगा। हा हा हा। तुम यहाँ पर आ गए, तुमने बहुत ही बड़ी गलती कर दी, अब तुम मरोगे दोनों के दोनों। हा हा हा। मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। इन सारे के सारे हाथियों को हमने खत्म कर दिया, अब बारी लॉस सेंटोस पर राज करने की। मेरे सिपाहियों चलो, हमें लॉस सेंटोस पर राज करना है। हा हा हा।
अरे ये क्या हो गया, मेरे भाई को मार दिया उन्होंने, मेरे भाई को मार दिया।
अरे अब तू मत चले जाइयो। अरे काइजर, ये ऑक्टोपस तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और ये कोई नॉर्मल ऑक्टोपस नहीं है, ये तो एक ऑक्टोपस एलियन है और इनकी सेना भी बहुत ही ज्यादा बड़ी है और बहुत ही खतरनाक। हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा।
तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
अरे ये क्या, ये तो इनकी सेना है।
बॉस, बॉस जल्दी इधर आओ, हमने इंसान और हाथी को पकड़ लिया।
आज तो लगता है लॉटरी निकली है, उन सारे हाथियों को मार दिया और हम इंसानों को भी मारेंगे। ये हाथी कैसे बच गया? इसको भी मारो। इंसान तू भी नहीं बचेगा। मैं तुम दोनों को मारने वाला हूँ और इस इंसान को अपने जैसा ऑक्टोपस बना के मेरा नौकर बना लूंगा।
ऐसा कभी नहीं हो पाएगा, जल्दी भागो यहाँ से।
अरे फ्रैंकलीन जल्दी भागो, जल्दी भागो।
अरे हाँ भाग रहा हूँ, भाग रहा हूँ।
जल्दी जाके उनको पकड़ो सिपाहियों।
ओके बॉस, हम उन्हें नहीं छोड़ेंगे।
अरे वो लोग तो हमारे पीछे आ रहे हैं, जल्दी भागो जल्दी भागो।
अरे काइजर ये लोग तो हमारे पीछे पड़ गए, जल्दी से भागना पड़ेगा। अगर इन्होंने हमें पकड़ लिया तो हम भी नहीं बचने वाले। जैसे सारे के सारे हाथियों को मारा था, ये लोग हमें भी मार देंगे। हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा।
रुक जाओ, हम तुम्हें नहीं छोड़ेंगे।
फ्रैंकलीन जल्दी भागो, मुझे बहुत डर लग रहा है फ्रैंकलीन।
अरे हाथी तो टेंशन मत ले, मैं तुझे बचा लूंगा। जल्दी भागो जल्दी भागो। अरे काइजर हमें जल्दी से जल्दी यहाँ से निकलना पड़ेगा।
अब कहाँ भागोगे? आगे रास्ता खत्म हो गया।
फ्रैंकलीन कुछ करो, फ्रैंकलीन कुछ करो।
लगता है हमें यहाँ से कूदना ही पड़ेगा। चलो कूद जाते हैं। ओह पैराशूट पैराशूट। तो गाइस यार सही टाइम पे अभी यहाँ पे पैराशूट हमने खोल दिया है और हम यहाँ से निकल चुके हैं।
फ्रैंकलीन जल्दी बचाओ।
तो गाइस यार बहुत ही ज्यादा मुश्किलों से हम उन ऑक्टोपस से बच चुके हैं। वो लोग सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। वो तो यार मेरे पास अच्छा पैराशूट था, वरना या तो हम जमीन पर गिर के मर जाते या तो वो ऑक्टोपस हमें मार देते। पर अभी हम सब जनों से बच चुके हैं। अब फटाफट से लैंड कर लेते हैं यहाँ पर पानी में। चलो फटाफट से यहाँ पर लैंड कर लेते हैं। 3 2 1।
अरे फ्रैंकलीन अब हम क्या करेंगे? हम कैसे बचाएंगे लॉस सैंटोस को? उन्होंने मेरे पापा, मेरे भाई सबको मार दिया।
हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा। ये ऑक्टोपस सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और इन्होंने सारे हाथियों को तो मार दिया, अब ये पूरे लॉस सैंटोस पर अटैक करेंगे। हमें इन्हें लॉस सैंटोस पर अटैक करने से रोकना पड़ेगा, पर कैसे, क्या करें?
फ्रैंकलीन मेरे पास एक आइडिया है।
क्या क्या क्या?
हमें जानवरों के राजा के पास जाना पड़ेगा, वही हमारी मदद कर पाएगा।
जानवरों का राजा वो कौन होता है?
अरे तुम्हें नहीं पता क्या, जंगल का सिर्फ एक ही राजा होता है और वो है शेर।
क्या हमें शेर के पास जाना पड़ेगा?
हमें कोई ऐसे वैसे शेर नहीं, हमें शेर खान के पास जाना पड़ेगा। शेर खान ही हमारी मदद कर सकता है।
क्या शेर खान? वो तो सही में बहुत ही खतरनाक है, पर हमें लॉस सैंटोस को बचाना है तो हमें शेर खान के पास जाना ही पड़ेगा। चलो फटाफट से शेर खान के पास चलते हैं और उससे मदद मांगते हैं। तो गाइस हम बस पहुंचने वाले हैं शेर खान के पास। शेर खान हमारी मदद करने वाला है उस खतरनाक से ऑक्टोपस को हराने में। अबे हाथी जल्दी आना, कितनी धीरे धीरे चल रहा है।
अरे मुझे तो बहुत ही डर लग रहा है, हमारे साथ क्या होगा?
डर तो मुझे भी लग रहा है। एक सेकेंड, अब ये यहाँ पर क्या कर रहे हैं? यहाँ पर ये खतरनाक से ब्लैक पैंथर क्यों है?
अरे ये सब शेर खान की सिक्योरिटी है।
क्या शेर खान को किससे सिक्योरिटी चाहिए? भाई कितना ज्यादा खतरनाक लग रहा है ये। यहाँ पर तो बहुत सारे ब्लैक पैंथर है, सारे के सारे शेर खान की सिक्योरिटी के लिए। शेर खान हमारी मदद करो शेर खान।
शेर खान हमारी मदद करो।
शेर खान के पास तुम क्यों आए हो?
शेर खान हमें तुम्हारी मदद की जरूरत है। लॉस सैंटोस में खतरनाक ऑक्टोपस एलियन का अटैक हो गया है और वो बहुत ही खतरनाक है। उसने ऑलरेडी हाथियों की पूरी फैमिली को खत्म कर दिया है, अब वो लॉस सैंटोस को खत्म करना चाहता है। हमारी मदद करो शेर खान।
मैंने ये सब काम छोड़ दिया है, अब मैं रोज जॉब पर जाता हूँ, ढंग से नौकरी करता हूँ, अब मैं मारम धाड़ी नहीं करता।
अरे शेर खान ऐसा क्यों बोल रहे हो? तुम्हें हमारी मदद करनी पड़ेगी, हमें लॉस सैंटोस को बचाना है।
मैंने बोला ना, मैंने ये काम बंद कर दिया है, पर अगर तुम फिर भी चाहते हो कि मैं तुम्हारा ये काम करूं तो मुझे तुम्हें ये हाथी देना होगा।
हाथी? अरे हाथी का क्या करोगे, ये तो बहुत ही छोटा है।
छोटा है पर मेरा पेट भरने के लिए बहुत है। मैंने बहुत टाइम से कोई हाथी नहीं खाया। ये हाथी मुझे खिला दो, मैं तुम्हारी मदद करूंगा।
अरे ये क्या बोल रहे हो?
अरे तुम मुझे क्यों खाना चाहते हो, मेरे को मत खाओ।
अगर तुम्हें मदद चाहिए तो मैं तुम्हें खाऊंगा।
अरे अब क्या करें, रुक जाओ डिस्कस करके आते हैं। ए हाथी जल्दी देना।
अरे फ्रैंकलिन ये क्या बोल रहा है, ये तो मुझे खा जाएगा।
अरे वही तो, हमें ऐसे जाना चाहिए।
अरे पर अगर इसने हमारी मदद नहीं करी तो पूरा लॉस सैंटोस खतरे में आ जाएगा।
अगर ये हमारी मदद करेगा तो ये तेरे को खा जाएगा और तू मर जाएगा।
कोई बात नहीं, मुझे मरने दो। मेरा वैसे भी पूरा का पूरी फैमिली मर चुकी है, मुझे भी मरने दो। कम से कम लॉस सैंटोस को तो बचा लेंगे।
अरे पर कंफर्म तो ना है, अगर ऑक्टोपस एलियन ने इसको भी मार दिया तो।
हमारे पास और कोई हमारे पास और कोई बेचारा भी नहीं है। शेर खान, शेर खान तुम मुझे खा लो, पर फिर तुम्हें ऑक्टोपस को हराना पड़ेगा।
क्या तुम्हारा ये लास्ट डिसीजन है?
हाँ, मेरा ये लास्ट डिसीजन है।
अरे हाथी एक बार और सोच ले।
हाँ फ्रैंकलिन, मैंने सोच लिया, पूरे लॉस सैंटोस को बचाने के लिए मुझे मरना ही होगा। मुझे खा लो शेर खान, मुझे खा लो, मुझे खा लो।
अच्छा ठीक है, तुम इतना बोलते हो तो खा लेता हूँ।
नहीं मैं ये नहीं देख सकता, मैं नहीं ये देख सकता।
बच्चे तुम्हारा दोस्त तो बहुत ही टेस्टी था, मजा आ गया। बताओ किससे लड़ना है?
मेरा हाथी। चलो हमें ऑक्टोपस से लड़ना होगा। इसके पेट में मेरा दोस्त हाथी है। हाथी तो टेंशन मत ले, हम लॉस सेंटोस को बचा लेंगे। चलो शेर खान ऑक्टोपस को हराते हैं। अब गाइस गाइजर अब तो कैसे भी करके ऑक्टोपस को हमें हराना ही होगा, क्योंकि हमारे दोनों बेबी हाथी मर चुके हैं। एक को ऑक्टोपस ने मार दिया और एक को शेर खान खा गया। पर अब उस ऑक्टोपस को बिल्कुल नहीं छोड़ने वाले, क्योंकि हमारे साथ शेर खान है। तो गाइजर अभी हम यहाँ पर आ चुके हैं और वो ऑक्टोपस और शेर खान दोनों आमने सामने आ चुके हैं। देखते क्या होने वाला है।
मैंने सुना है तुम लॉस सेंटोस को खत्म करना चाहते हो, पर तुम्हें पता नहीं है शेर खान अभी जिंदा है। अबे शेर खान चिकिए, शेर होगा तू अपने घर पे, यहाँ पर तू एक भीगी बिल्ली है। मैं ऑक्टोपस तुझे एक सेकंड में खत्म कर सकता हूँ। सबके सब यही सोचते हैं शेर खान से मिलने में, पर जब शेर खान का पंजा पड़ता है तो आदमी उठता नहीं, उठ जाता है। शेर खान, शेर खान, तुम्हें बताए तुम्हारे लिए तो मेरे चंगू मंगू ही काफी है। चंगू मारो इसको।
Okay boss.
अरे ये क्या, ये क्या, ये क्या कर रहे हो तुम? मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो, मुझे मत मारो।
मुझे मत मारो। अरे मुझे तो यहाँ पर फ्रैंकलिन आया है, वो वहाँ पर छुपा है, उसको पकड़ो। फ्रैंकलिन से मैं बाद में निपट लूंगा, अभी तेरी बारी। मंगू खत्म करो इसे।
ओके बॉस, आ, ये ले शेर खान के बच्चे, हम तुझे नहीं छोड़ेंगे, तुझे खत्म कर देंगे।
फ्रैंकलिन, ये सब तुम्हारी वजह से हो रहा है फ्रैंकलिन।
आ, निकल यहाँ से, हमसे कोई पंगा नहीं ले सकता। बॉस शेर खान खत्म हो गया।
बहुत बढ़िया चंगू, जाके उस फ्रैंकलिन को पकड़ो।
ओके फ्रैंकलिन, कहाँ है तू? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा फ्रैंकलिन।
भागो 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 भागो, वो तो मेरे पीछे ही आ रहा है। अरे काइजर, ये शेर खान का बच्चा तो एकदम कमजोर निकला। इसके चक्कर में, इसके चक्कर में हमारा दोस्त बेबी हाथी मर गया और ये तो बहुत ही कमजोर निकला, ये तो जाते ही पिट गया। यहाँ से निकलते फटाफट से, वो चंगू का बच्चा मुझे ढूंढ रहा है, जल्दी निकलते हैं यहाँ से। तो काइजर अभी हम आ चुके हैं अपने घर पे। काइजर आज मैंने अपने दोनों दोस्तों को खो दिया जो हमारे बेबी एलिफेंट्स थे। एक को वो ऑक्टोपस खा गया, एक को शेर खान, और उसका कुछ मतलब भी नहीं हुआ, शेर खान खुद ही पिट के आ गया। इसलिए मैंने चॉप को बोल दिया था अपना मैजिक बोर्ड निकालने के लिए। ये मैजिक बोर्ड ही हमारी मदद करने वाला है।
आओ फ्रैंकलिन, हमें दोनों हाथियों का बदला लेना पड़ेगा।
हाँ चॉप, हमें दोनों हाथियों का बदला लेना पड़ेगा, हमारे दोनों दोस्त मर गए और उस ऑक्टोपस के बच्चे को रोकना पड़ेगा। चलो गाइजर फटाफट से कुछ ऐसा बनाते हैं ड्राइंग मैजिक बोर्ड पे जिससे उस ऑक्टोपस के बच्चे को हम खत्म कर सके। तो गाइजर अभी आप देख सकते हो हम आ चुके हैं अपने ड्राइंग मैजिक बोर्ड पर। जो काम मुझे बहुत देर पहले कर देना चाहिए था वो काम हम अभी करने वाले हैं। हम अपने मैजिक बोर्ड पर कुछ ऐसा बनाने वाले हैं जो कि पूरे लॉस सैंटोस को उस खतरनाक ऑक्टोपस से बचाने वाला है और उसके वो चंटर पंटर से भी। तो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। ये चीज बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाली है, तो इसको फटाफट से बनाते हैं ताकि हम लॉस सैंटोस को जल्दी से जल्दी बचा पाए। ये बन गया इसका कान। अब बताओ इतने बड़े बड़े कान किसके होते हैं, देखते हैं कौन बता पाएगा। तो यहाँ पर हमारे कान तो बन गए, अब इसके फेस को भी यहाँ पर कंप्लीट कर देते हैं। ये इसका पूरा का पूरा फेस है। आपको क्या लगता है यहाँ पर क्या बनने वाला है, फटाफट से comment करके बता दो। ये बन गया इसका पूरा फेस, देखते हैं कौन कौन गेस कर पाएगा। अब इसकी बाकी की बॉडी बनाते हैं, जैसे कि इसके यहाँ पर बनेंगे खतरनाक खतरनाक बॉडी बिल्डर वाले हाथ, बहुत ही ज्यादा मस्कुलर डोले शोले वाले हाथ इसके बनने वाले। ये बन गया इसका पहला हाथ, जहां पर होगी एक दो तीन चार अंगुलियां। अब सेम इधर ही बनेंगे इसका दूसरा हाथ, यहाँ पर भी मस्कुलर मस्कुलर हाथ इसका बनेगा। ये बन गया यहाँ पर ऐसे, और वन टू थ्री, और ये इसका दूसरा हाथ भी यहाँ पर हो चुका है कंप्लीट। अब इसकी बाकी की बॉडी बनाते हैं। बाकी की बॉडी बहुत ही ज्यादा बड़ी होती है, तो यहां से हम इसको लेकर जाएंगे और इसको भी यहां से ले लेते हैं। फटाफट से इसकी बॉडी यहां पर होएगी कनेक्ट। और यहाँ पर इसने मस्त सी लुंगी भी पहन रखी है। तो गाइस अगर आपको पता चल गया ये क्या चीज है तो फटाफट से comment करके बता दो, नहीं पता तो बस देखते रहो। अब ये बनने वाला है, ये इसका यहाँ पर पैर बनेगा, पैर भी इसका बहुत ही ज्यादा बड़ा है। अभी आप देख सकते हो ये हो गया कंप्लीट। तो गाइस बार बार की बॉडी तो बना दी, अब इसके अंदर की डिजाइनिंग कंप्लीट करते हैं ताकि ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक लगे। अगर अभी हम इसको रियल लाइफ में ला देंगे तो ये बिल्कुल नॉर्मल सा आएगा, पर हमको इसको और भी ज्यादा खतरनाक करना पड़ेगा। तो फटाफट से इसको करते हैं बहुत ही ज्यादा खतरनाक। इसकी लुंगी में हम थोड़ी सी डिजाइन विजाइन देने वाले हैं ताकि ये और भी ज्यादा अच्छी लगे और बहुत ही ज्यादा खतरनाक भी। और गाइस जो इसकी ये नाक है उसमें हम यहाँ पर छेद भी करने वाले हैं। अब इसको नाक भी बोलते हैं और एक और चीज बोलते हैं, वो अभी नहीं बताऊंगा, वो जब पूरा बन जाएगा वो तभी आपको पता चलेगा, उससे पहले कोई गैस भी कर सकते हो। और गाइस यहाँ पर हम उसके बड़े बड़े दांत भी बनाने वाले हैं। अब तो लगभग सभी जनों को पता चल ही जाएगा कि मैं क्या बनाने वाला हूं। इसके यहाँ पर बड़े बड़े दांत भी हमने यहाँ पर बना दिए और इसके दांतों में भी थोड़ी सी डिजाइन देंगे। तो यहाँ पर इसको ऐसे कर देते हैं और अब इसका बाकी का फेस भी बना देते हैं, जैसे कि यहाँ पर बनेगी इसकी आंखें, बड़ी बड़ी गोल गोल आंखें हम इसको बनाने वाले हैं। यहाँ पर दूसरी आंख भी दे देते हैं और इसका यहाँ पर ये कान भी पूरे के पूरे डन हो गए। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारा ये खतरनाक सा, हमारी ये खतरनाक सी चीज यहाँ पर बन चुकी है। अब हम इसके अंदर कलर करने वाले हैं। तो अभी तक तो सबको पता चल ही गया होगा। तो हमने बनाया है यहाँ पर एक खतरनाक सा एलिफेंट। जी हाँ, ये खतरनाक सा एलिफेंट हमारी मदद करने वाला है पूरे लॉस सैंटोस को उन ऑक्टोपस से बचाने में। तो इसके हर जगह अपन इसको कलर कर देते हैं। एलिफेंट यार पूरा का पूरा ग्रे ही होता है, तो हर जगह हमने ग्रे कर दिया। उसके बाद ब्राउन कलर लेके इधर थोड़ा ब्राउन कलर कर देंगे इनकी डिजाइनों में, और यहाँ पर भी ब्राउन कलर करेंगे। और इसके बीच में होगा डार्क ग्रे और यहाँ पर होने वाला ये वाला कलर। और इसके जो दांत हैं उनमें थोड़ा पीला कलर हम मिक्स करने वाले, क्योंकि इसके दांत पूरे के पूरे पीले, और ब्राउन कलर लेके इधर भी कर देंगे। और उसके बाद हम ब्राउन कलर की लाइनें लेके इसके पैरों में करने वाले हैं ताकि ये बहुत ही खतरनाक लगे। रुक जाओ, थोड़ी मोटी लाइनें करनी पड़ेगी। और आप देख सकते हो यहाँ पर हमारी एक खतरनाक सी डिजाइनें कंप्लीट हो चुकी है। वन टू और ये थ्री। तो गाइस सर हमारा एलिफेंट तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रहा है। और अब इसकी आंखों में भी ब्राउन कलर कर दिया जाए। आप देख सकते हो कितना ज्यादा पावरफुल और खतरनाक लग रहा है। मैं सोच रहा हूं इसके दांतों में थोड़े से स्पाइक्स लगाने का, तो यहां पर हम इसकी स्पाइक्स लगा देंगे, यहां पर भी स्पाइक लगा देते हैं और इस साइड भी स्पाइक लगेंगे और इस साइड भी। तो अभी हमने दोनों दांतों के अंदर खतरनाक खतरनाक स्पाइक्स लगा दिए। इनके अंदर भी थोड़ा कलर कर दिया जाए। कौन सा कलर करें? रेड कलर की स्पाइक्स इसके दांतों में लगने वाले हैं। और गाइस अभी आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग पूरी की पूरी कंप्लीट यहां पर हो चुकी है। और इस हाथी की अब हम पावर बढ़ाने वाले हैं, तो यहां पर हमें लिखना पड़ेगा पावर इनटू थाउजेंड। हंड्रेड से काम नहीं चलेगा, इनटू थाउजेंड हमें करना पड़ेगा।
अब वो ऑक्टोपस का बच्चा नहीं बचने वाला। तो गाइस हमारी पेंटिंग पूरी की पूरी कंप्लीट हो चुकी है और ये पेंटिंग बनाई है दुनिया के सबसे खतरनाक पेंटर ने। तो गाइस अभी आप देख सकते हो हमारी ड्राइंग यहाँ पर कंप्लीट हो चुकी है। ये खतरनाक सा हाथी हमने यहाँ पर बना दिया है। ऐसा हाथी आपने कभी नहीं देखा होगा क्योंकि ये कोई नॉर्मल हाथी नहीं है। पहली बात तो ये दो पैरों पर चलता है और इसकी पावर्स बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, बड़े बड़े जंप कर सकता है और ये सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। अब उस ऑक्टोपस के बच्चे को हम बिल्कुल भी नहीं छोड़ने वाले। उसने सबसे पहले हाथियों को ही खत्म किया था और हमारे दोस्त हाथियों को भी मारा था। अब हम उसको मारेंगे, वो भी एक खतरनाक सा हाथी बनके। आ रहा हूं मैं ऑक्टोपस, ऑक्टोपस के बच्चे, मैं आ चुका हूं तुझे खत्म करने।
अरे अरे मैंने तो सोचा था मैं सारे के सारे हाथियों को खत्म कर दिया, एक बच गया। रुको अभी इसको खत्म करता हूँ।
तू मुझे कभी नहीं खत्म कर पाएगा क्योंकि मैं तेरे से बहुत ही ज्यादा पावरफुल हूं और मैं तुझे नहीं छोड़ने वाला और ये तेरे सारे के सारे साथियों को भी बहुत ही बुरा मारने वाला हूं। ये लो।
अबे ये क्या कर रहा है? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा।
तो आजा फिर देखते हैं किसमें कितना दम।
मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। अबे हाथी के बच्चे ये ले, मैंने बोला था सबको खत्म करके रहूंगा।
सबसे पहले तो इसके सिपाहियों को मारूंगा, फिर इसको मारूंगा।
तू मुझे कभी नहीं मार पाएगा। मैं इस लॉस सैंटोस पे राज करके रहूंगा। 80% लॉस सैंटोस मेरे बस में ऑलरेडी आ चुका है, बस 20% और बचा है।
वो 20% तेरा कभी नहीं हो पाएगा और जो 80% है वो भी मैं वापस से ठीक कर दूंगा। और ऑक्टोपस के बच्चे ये ले। तो काइजर इस ऑक्टोपस को कैसे भी करके हमें खत्म करना ही पड़ेगा। उसके लिए आप मेरी पावर्स और भी ज्यादा बढ़ा सकते हो। उसके लिए आपको सिर्फ comment करना है पावर इनटू थाउजेंड। पहले मैंने अपनी पावर थाउजेंड से तो पहले ही बढ़ा ली थी, पर हम और भी ज्यादा बढ़ा सकते हैं अगर आप comment करोगे पावर इनटू थाउजेंड। तो जल्दी जल्दी comment कर दो और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना क्योंकि ये ऑक्टोपस का बच्चा बिल्कुल भी नहीं बचने वाला।
तुम मेरा कुछ नहीं कर पाओगे, मैं तुमसे बहुत ही ज्यादा पावरफुल हूँ। ये ले।
मैंने तेरी सेना को तो ऑलरेडी खत्म कर दिया है, अब मैं तुझे भी खत्म करूंगा।
मैं अपनी सेना कभी भी बढ़ा सकता हूँ, बस लॉस सैंटोस, बस लॉस सैंटोस वाले लोगों को मुझे अपना जहर देना है और फिर वो भी ऑक्टोपस बन जाएंगे। हा हा हा।
अगर काइजर मैं इसकी सेना को मारूंगा तो मतलब मैं लॉस सैंटोस वालों को मार रहा हूं, तो मुझे इसी को खत्म करना पड़ेगा, तभी मैं लॉस सैंटोस को बचा पाऊंगा। तो फटाफट से इसको खत्म करते बिना किसी देरी के। ये ले, इधर आ, इधर आ, इधर आ, इसको उठाएंगे और इसको पटकेंगे। थ्री टू वन, ये ले।
तुझे क्या लगा मैं इससे मर जाऊंगा? हा हा हा, मैं इतना कमजोर नहीं हूँ।
कमजोर तो तू बिल्कुल नहीं है, पर मेरे सामने तू बहुत ही ज्यादा कमजोर है। अब मैं तुझे खत्म करने वाला हूं। इसको लेके जाएंगे बहुत ही ज्यादा ऊपर। यार ये ले। तो गाइस इसी के साथ इस ऑक्टोपस की कहानी होती है खत्म। और हमने लॉस सेंटोस को बचा लिया इस पागल जैसे ऑक्टोपस से। और जो इसका खतरनाक सा जहर था, उसका भी असर अब बंद हो जाएगा और सारे लॉस सेंटोस वाले वापस से नॉर्मल होने वाले। तो गाइस आज की वीडियो से इतना ही। हमने पूरे के पूरे लॉस सेंटोस को बचा लिया। तो अगर आपको आज वीडियो अच्छी तो लाइक कर देना, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर देना। पता नहीं इसलिए वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन में वापस आके ज्वाइन फॉलो कर लेना। और गाइस हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।